Hello friends, welcome back to career setting. मैं हूं Kabir Bhupeshraj फिर से आपके साथ, और आज के इस वीडियो में हम बहुत इंटरेस्टिंग बात करने वाले वो हैं सात ऐसे YouTube चैनल जिससे आप इंग्लिश सीख सकते हो। दोस्तों, बहुत बार आपने ये पूछा था कि इंग्लिश कैसे सीखी जाए, इंग्लिश कैसे इंप्रूव करें, कम्युनिकेशन स्किल में इंग्लिश की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है और इस पर कैसे काम किया जाए। तो उसी के ऊपर मैंने एक वेल रिसर्च वीडियो निकाला है जिस पे मैं आपको बताऊंगा कि सात ऐसे YouTube चैनल जिसको अगर आप रेगुलरली फॉलो उनके कंटेंट करते हो, दिन में से एक या दो घंटे भी अगर आप इनको दोगे तो yes, you can better your, you can improve your English, you can make it very very better. You know, after maybe period of six months, one year, you will realise कि आपने कितना सारा इंप्रूव कर दिया। लेकिन डेडिकेशन के साथ, कंसिस्टेंसी के साथ आपको वन बाय वन ये सारी जो चीज़ें every day you will have to do it. ठीक है, आपको यहाँ पे काइजन प्रिंसिपल जो होता है, लाइक छोटे छोटे इंप्रूवमेंट हर दिन करते जाओ साल भर, फिर आपको पता चलेगा कि बहुत बड़ा इंप्रूवमेंट, बहुत बड़ा ट्रांसफॉर्मेशन आप में आया है, right. It's process of evolving. तो ये आपको मैं यहाँ पे बताऊंगा सात ऐसे चैनल जो पर्सनली मैं खुद भी बहुत ज़्यादा इनको देखता था जब मैं प्रैक्टिस कर रहा था, और बहुत अच्छे हैं जहाँ पे बहुत कुछ इन्फॉर्मेशन, बहुत कुछ नॉलेजेबल चीज़ें भी आपको मिलेंगी, इंस्पिरेशन भी मिलेगा, उसके साथ साथ आपकी इंग्लिश भी इंप्रूव होगी। और सबसे आसान तरीका यही होता है कि कुछ कंटेंट ऐसा देखो जो इंगेजिंग हो, जो आपको हेल्प भी करे और जहाँ से आप इंग्लिश सीख भी पाओ। तो उसी के बारे में बात करेंगे। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर दीजिए, और अगर वीडियो यहाँ तक देखा ही है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए। कमेंट में हमें आप बाकी की चीज़ें भी बता सकते हो कि किस तरह इंग्लिश से आप जो जो आपकी क्या क्या प्रॉब्लम आ रही है जिसको हम शायद यहाँ पे सॉल्व करने की कोशिश करें। अभी बढ़ते हैं डायरेक्टली हमारे माइंड मैप पे नहीं, मैं आपको डायरेक्टली लेके जाऊंगा मेरी स्क्रीन पे, जहां पे मैं आपको बताऊंगा कि कौन से चैनल से जो मैं आपको रिकमेंड करूंगा और जो बेस्ट चैनल मुझे लगते हैं। ठीक है, तो लेके चलता हूँ आपको मेरी स्क्रीन पे। तो दोस्तों, हाँ, मैं अभी फर्स्ट चैनल जो कि मैं आपको रिकमेंड करूंगा, ये आप ज़रूर ज़रूर देखिएगा। इस चैनल को आप फॉलो भी कर सकते हैं। और ये है start speaking English with fast easy lessons by real teachers, English class one on one. ठीक है, नंबर uh, मैं इसको रखूँगा नंबर सात पे, इंग्लिश वन ऑन वन बहुत पावरफुल, बहुत अच्छा एक वे है इंग्लिश सीखने का। ठीक है, जिसमें आपको ये दिखे, आप देख पा रहे होगे four hundred English words with for everyday life, right. एक दो ढाई घंटे का है, लेकिन जिसमें ऐसे चार सौ शब्द बताए उन्होंने जो आपको डेली की लाइफ में यूज़ करने होते हैं। ये बहुत अच्छा चैनल है, learn English with English class one on one में इसके लिंक आपको YouTube के नीचे वीडियो में भी दे दूंगा। और ये आप आप देख सकते हो कितने इंटरेस्टिंग तरीके से उन्होंने बताया है कौन से कौन से शब्द आपको जो यूज़ करते हैं। देखो, learning two thousand word English with sleeping, right. ये बस आप लगा लो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। जब सो रहे हो तब इसको लगा के भी सो सकते हो। तो ये कहीं ना कहीं अनकॉन्शियस माइंड में आपके ये इफेक्ट करता है। और ये बहुत, ये सिर्फ टीचर नहीं, एक साइकोलॉजिकल पर्सपेक्टिव से भी कैसे इंग्लिश सीखी जाए उसके उसका इन्होंने एक आइडिया दिया है। तो very good channel, very helpful channel, आप देख सकते हो 5.75 मिलियन सब्सक्राइबर भी है इनके और बहुत अच्छा आप अगर ये कंटेंट देखते हो रेगुलरली का। मैं आपको बताऊंगा, एक चैनल बनाइए, एक एक ईमेल आईडी बनाइए learn english करके, उसको आपके मोबाइल में सेट कीजिए और YouTube पे वही चैनल रखिए जिसमें ये सिर्फ और सिर्फ सात चैनल आप सब्सक्राइब करके रखिए और उनको बेल आइकन वगैरह दबा के रखिए। तो आपको दूसरा कुछ रिकमेंडेशन आना ही नहीं चाहिए, सात चैनलों का रिकमेंडेशन आना चाहिए। अगले तीस दिन तक ये फॉलो कीजिए। YouTube जब भी खोलोगे तो वही चैनल के साथ YouTube खोलिए, वही अकाउंट के साथ YouTube खोलिए learn english वाला। और उसके बाद ये सात चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद इनको रेगुलरली अगर आप तीस दिन तक देखते रहते हो तो मुझे बताइएगा क्या आपको इम्प्रूवमेंट लगता है या नहीं, क्या आपको कुछ बदलाव लगता है या नहीं, क्या आपको कुछ चेंजेस लगते हैं या नहीं, क्या कहीं ना कहीं आपने कहीं सबकॉन्शियस माइंड में कुछ ना कुछ इंग्लिश इंप्रूव हो रही है या नहीं, ये आप मुझे बताइएगा, ठीक है। चलते हैं हमारे दूसरे नंबर टू, सॉरी नंबर टू नहीं, नंबर सिक्स पे आएगा हमारा। नंबर सिक्स का जो हमारा चैनल है वो है डेली english conversation, या जो हम लोग डेली का इंग्लिश बोलते हैं, डेली की लैंग्वेज में जो इंग्लिश का हम लोग यूज़ करते हैं, इस्तेमाल करते हैं, वो सारा हम यहाँ पे कर सकते हैं। This is very very good channel. यहाँ पे देखो आप छोटे छोटे वीडियोस हैं इनके जिसमें आपको आइडिया आ जाएगी, practice speaking in English, right, learn English for every day speaking, english conversation. तो ये सारे वीडियो आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे, बहुत अच्छे इंटरेस्टिंग तरीके से यहाँ पे भी आपको बताया गया है। नंबर सिक्स पे मैं इसको रखूँगा जहाँ पे बहुत सारी आइडियाज़, बहुत सारी चीज़ें आपको सीखने मिलेगी। और इस चैनल को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि कॉन्वर्सेशन में कैसे एक तो हो गया कि इंग्लिश हम सीख सीखते हैं, एक एक कॉन्वर्सेशन में कैसे इंग्लिश का इस्तेमाल किया जाए, तो उसी को टारगेट रखा है ना कि आप जब बात कर रहे हो, डेली बात कर रहे हो, किसी से बातचीत हो रही है, तो वहाँ पे इंग्लिश कैसी बोली जाती है, कैसे उनको प्रैक्टिस किया जाता है, किस तरह के शब्द आने चाहिए, किस तरह की चीज़ों वो आनी चाहिए। और दूसरी बात है, देखो जैसे आपको पता होगा तीन चार तरह की इंग्लिश होती है, तो अमेरिकन इंग्लिश होगी, ब्रिटिश इंग्लिश होगी, इंडियन इंग्लिश भी अलग है। कुछ ऐसे शब्द है जो बाहर यूज़ नहीं होते, वो, वो हमारे यहाँ पे ही होते हैं, राइट। तो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग है। तो उस तरह के जो एक्सेंट है उस उनको समझना है वो भी काफ़ी ज़रूरी हो जाता है। और वो चीज़ें आप यहाँ पे भी सीख सकते हो कि कैसे एक इंग्लिश अमेरिकन इंग्लिश बोली जाती है, कैसे ब्रिटिश इंग्लिश बोली जाती है, वो सारा। नंबर फिफ्थ पे हम आएंगे जहाँ पे मैं बात करूँगा आपको लर्न इंग्लिश विद फुकेन। बहुत बहुत इंटरेस्टिंग, और यहाँ पे आपको ब्रिटिश इंग्लिश का ज़्यादा प्रैक्टिस करने मिलेगी आपको, और बहुत अच्छे तरीके से उन्होंने बताया the easiest way to learn vocabulary, the easiest way to learn English, right, vocabulary वगैरह बहुत अच्छे तरीके से इन्होंने बताया है। अलग अलग सिचुएशन के हिसाब से भी इन्होंने बताया है कहाँ पे क्या बोला जाए, और अलग अलग लेसन से आप देख सकते हो, राइट, अलग अलग लेसन्स आपको दिख रहे होंगे, बहुत सारे वीडियोज़ हैं यहाँ पे। बहुत इंटरेस्टिंग ये भी तरीका है इंग्लिश सीखने का। इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, नाम है लर्न इंग्लिश विद फुकेन और काफ़ी इंटरेस्टिंग है। नंबर फिफ्थ पे मैं इसको रखना चाहूँगा क्योंकि काफ़ी पॉपुलर है, काफ़ी अच्छा भी है, और जिस तरह से यहाँ पे इंग्लिश सिखाई जाती है वो काफ़ी इंटरेस्टिंग है। तो मैं आपको दावे के साथ कह रहा हूँ कि आपका बहुत ज़्यादा इंग्लिश इंप्रूव हो जाएगा अगर आप ये चैनल को अभी फॉलो करते हो तो। नंबर फोर्थ की बात करते हैं।
हाँ, ये है learn English and let's talk. जितने भी हमारे मोस्टली तो इंडियंस uh, जितने भी टीचर्स हैं वो यहाँ पे सिखाते हैं और uh, बहुत अच्छे तरीके से आपकी इंग्लिश इंप्रूव हो सकती है। छोटे छोटे uh, ये देखो जैसे प्रोनाउंसिएशन स्ट्रेटेजी हो गया, रिमेंबर वर्ड कैसे करें, डिफरेंट स्टाइल ऑफ ईटिंग को कैसे हम डिस्क्राइब करें, राइट। uh, उसके बाद अलग अलग the English words of Indian origin, ऐसे कुछ शब्द है इंग्लिश के जो इंडियन ओरिजिन है, राइट। uh, उसके बाद कैंपस कॉर्पोरेट इंग्लिश, कैंपस में जब हम लोग बात करते हैं, कॉर्पोरेट में जब हम बात करते हैं, फॉर्मल इनफॉर्मल तरीके से जो बात करते हैं वहाँ पे कैसे इंग्लिश यूज़ होती है, ठीक है। Three advance word to say bad, है ना, बहुत इंटरेस्टिंग। और ये इंडियन एक फ्लेवर आता है इसमें, क्योंकि आप इंडिया में बहुत बहुत ज़्यादा तो बातचीत हमारी इंडिया में ही होगी, इंडियन लोगों से ही करेंगे, तो एक इंडियन फ्लेवर आता है इसमें, ये काफ़ी ज़्यादा आपको हेल्पफुल रह सकता है। I personally follow this videos as well, okay. अब नंबर थ्री की बात करते हैं। नंबर थ्री पे जो कि मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है वो है इंग्लिश स्पीचेस। अब इसमें आप देख पा रहे होगे, अब इसमें कोई हिंदी में नहीं बताया जाएगा, इंग्लिश में ही आपको इंग्लिश समझाई जाएगी। आप देखो जैसे कि यहाँ पे क्या किया इन्होंने कि जितने भी फेमस स्पीचेस होते हैं, जितने भी बड़े-बड़े लोग होते हैं, उनके जो स्पीचेस हैं, उन्होंने जो इंस्पायरेशन इंस्पिरेशनल स्पीचेस दिए हैं, उनको इन्होंने क्या किया विद सबटाइटल इंग्लिश में समझाने की कोशिश की है। जैसे आप देख पा रहे होगे अभी प्रीति जिंटा का यह स्पीच है, वॉरेन बफे का है, मदर टेरेसा का है, राइट। उसके बाद आप देख पा रहे होगे एनी हैथवे का है, अमिताभ बच्चन का है, माया रुडोल्फ का है, टेरी क्रूज का है, रोवन एटकिंसन जो हमारे मिस्टर बीन है उनका स्पीच है। तो ये सिर्फ आपको इंग्लिश इम्प्रूव नहीं करवाएगा, ये आपको बहुत ज़्यादा इंस्पिरेशन भी देगा, क्योंकि ये ऐसे लोग हैं जिन्होंने लाइफ में बहुत ज़ीरो से स्टार्ट करके कुछ अचीव किया है, उनकी जर्नी है, उनके जो लेसन है वो भी सिखाएगा, प्लस वहाँ पे आपको विद सबटाइटल समझ में भी आएगा कि वो क्या कह रहे हैं। ये काफ़ी इंटरेस्टिंग तरीका होता है नॉलेज के साथ अपनी लैंग्वेज को भी इम्प्रूव करने का। तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा ये चैनल ज़रूर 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 इसको सब्सक्राइब करके इसको आप फॉलो कीजिएगा। बहुत इंटरेस्टिंग और बहुत अच्छा चैनल है, बहुत कुछ इसमें आपको मिलेगा। डेली का अगर आप एक दो स्पीच भी सुनते हो तो you will really feel motivated and you will feel powerful, you will feel improved when in your English language also. और बहुत बड़े लोगों के यहाँ पे आपको स्पीचेस देखने मिलेंगे। These are the people who really have achieve something. Like देख आप देख पा रहे हो जैक मा है, द रॉक है, डोनाल्ड ट्रंप है, राइट, आमिर खान हो गया, शकीरा हो गए, सदगुरु हो गए, और टिम कुक है। तो बहुत बहुत सच में इसमें आपको एक अच्छा खासा हेल्प मिल जाएगी। जेके रोलिंग हो गए। तो यस प्लीज़ डू दिस, ये बहुत अच्छा एक तरीका होता है। uh, उसके बाद है नंबर टू पे है, क्योंकि हम इंडिया से हैं, हमें बहुत सारी चीज़ें थोड़ी सी कोशिश होती है हमारी कि हम इंग्लिश तो सीखना चाहते हैं लेकिन थोड़ा सा उसका हिंदी का भी हेल्प हमको मिल जाए। तो ये एक चैनल जो नंबर टू पे मैं रखता हूँ वो है लर्नेक्स इंग्लिश लेसन थ्रू हिंदी।
मतलब इंग्लिश को आप हिंदी के थ्रू सीख सकते हो। जैसे कि आप देख पा रहे होगे ये चैनल है रोज़ काम आने वाले चालीस English words, right, sixteen daily use confusing English words, how to deal with negative people, है ना, I N G कब लगाया जाता है। उसके बाद ये वही बहुत इंटरेस्टिंग, ये वही है जो हमने पहले देखा था लर्नएक्स का, उन्हीं का चैनल है ये। और सीखो twenty short English phrases, how are you feeling पूछने के दस अलग तरीके, right, use should in English, कहाँ पे शुड इस्तेमाल किया जाए, स्मार्ट इंग्लिश। तो ये काफ़ी अच्छा है। India's military base in Mauritius, काफ़ी अच्छा तरीका है यहाँ पे भी इंग्लिश को सीखने का, और ये हिंदी के थ्रू आपको सिखाया जाएगा तो आपको उसकी हेल्प भी मिलेगी। अभी बात करते हैं नंबर वन चैनल जो मैं रिकमेंड करता हूँ, मैं पर्सनली बहुत ज़्यादा यूज़ करता हूँ और मैं रिकमेंड करता हूँ सभी को, वो है learn English with TV series. मुझे नहीं लगता इससे आसान कोई तरीका हो सकता है। इन्होंने क्या किया है ना, इन्होंने जितने भी फेमस मूवी सीरीज़ आते हैं, टीवी चैनल्स आते हैं, टीवी सीरीज़ आते हैं, उनको इन्होंने रखा है और फिर वहाँ से आपको सिखाते हैं ताकि आपको इंग्लिश सीखना है बोरिंग काम ना लगे। जैसे आप देख रहा देख रहे होगे लर्न इंग्लिश विद हरक्यूलस, अब हरक्यूलस नाम का एक कार्टून आता था, उसके साथ इंग्लिश सीखिए तो सबटाइटल में दिया गया होगा, फिर वो उसका मीनिंग बताएंगे, राइट। ब्लैक विडो, आपको पता है ब्लैक विडो एक मूवी है, या स्कारलेट जॉनसन जो आ, हमको मार्वल यूनिवर्स के सिनेमैटिक यूनिवर्स में दिखती है, तो उनका यहाँ पे स्पीचेस, उनकी बातों को उन्होंने बताया। हरमाइनी के जो स्पीचेस है वो बताए, ब्रिटनी स्पेयर्स होगी, फ्रेंड्स हम सबको पसंद होता है, तो यहाँ पे फ्रेंड्स के जो कॉन्वर्सेशन है उसको इंग्लिश में इन्होंने समझाने की कोशिश की है। And this is this is really interesting. देखो लर्न इंग्लिश विद फ्रेंड्स, जो जितने भी टीवी सीरीज़ है उसके साथ learn English with Cars, Cars नाम का एक आपको पता होगा, ये आता है एक, आ, एक मूवी थी, एनिमेटेड मूवी, वहाँ पे क्रुएला, इनक्रेडिबल्स टू, तो इसको इतना इंटरेस्टिंग तरीके से इन्होंने कोशिश की समझाने की, जहाँ पे आपको जो जितने इंटरटेनिंग ऐसे कॉमेडी हो गए, इंटरटेनिंग हो गए, ऐसे टीवी सीरियल्स है या फिर मूवीज़ है, तो उनको इन्होंने साथ में लेके फिर उनको एक्सप्लेन करने की कोशिश की है और फिर वहाँ पे उन्होंने उसको इंग्लिश में समझाने की कोशिश की है। तो I personally like this one so much, क्योंकि इंटरटेनमेंट भी होता है, कभी बोर हो रहा है, बाकी के चीज़ें हम कभी कभी बोर होते हैं, देखना पसंद नहीं करते, थोड़ा सा इंटरटेनिंग चाहिए होता है, तो एट दैट टाइम ये बहुत अच्छा है। Learn English with Steve Jobs, उनकी मूवी से बताया, क्वींस गैम्बिट एक मूवी थी, आपको पता होगा, है ना, फ्रेंड्स फिर से, तो बहुत अगर आपके इसकी इनकी प्लेलिस्ट में भी जाओगे तो आपको मिल जाएगा अलग अलग लर्न इंग्लिश विद फ्रेंड्स, तो पूरा फ्रेंड्स का सीज़न इन्होंने इंग्लिश के थ्रू समझाया है। फिर इसी तरह से बिग बैंग थियरी भी है, बहुत सारे हैं, राइट, सेलिब्रिटीज़, तो ये आपको गेम ऑफ थ्रोन्स हो गया, ये भी हो गया, तो इस तरह से ये भी आपको चैनल बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। तो अभी करना क्या है आपको, ये जो सात चैनल मैंने बताए, ये सात चैनल को आप एक नया अकाउंट बनाइए YouTube का, उस अकाउंट को ही हमेशा एक्टिव रखिए अपने मोबाइल में। इन सात चैनल्स को क्या करना है, आपको सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन दबाना है और इनके ही वीडियो आप जब भी खोलो आधा एक डेढ़ दो घंटा अगले तीस दिनों तक इनके ही वीडियो देखने हैं। अगर आपको लग रहा है कि इंप्रूव हो रहा है तो इसको एक साल तक कंटिन्यू कीजिए और मुझे बताइए कि आपकी इंग्लिश अगर नहीं इंप्रूव होती है, मैं लिख के दे सकता हूँ। बट ये है कि आपको कुछ और नहीं देखना, कोशिश कीजिए कि इन्हीं के थ्रू, इन्हीं के रिलेटेड कुछ ना कुछ देखते रहिए। जितना कंटेंट अंदर जाएगा सबकॉन्शियस माइंड में उतना आपको आगे हेल्प मिलेगी, क्योंकि वो वर्ड्स हैं वो कहीं ना कहीं चिपक जाते हैं, बाद में हम उनको यूटिलाइज कर सकते हैं। तो या दैट इज़ श्योर। बट एक है कि आपको डिक्लटर करना पड़ेगा, बाकी के चीज़ों को चीज़ों को अवॉइड करना पड़ेगा, सिर्फ उन पे फोकस करना पड़ेगा जहाँ पे आप काम कर रहे हो। वही एक फोकस अगर लेके चलोगे और आपको लगता है कि इंग्लिश सच में बहुत बड़ा प्रॉब्लम आ रही है आपके पढ़ाई के दौरान या आपके जॉब के दौरान या जिस भी चीज़ में आप हो, तो ये चीज़ आप कीजिए, तीस दिन के अंदर आपको रिजल्ट मिल जाएगा, दैट इज़ फॉर गारंटीड। तो दोस्तों आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कीजिए, कमेंट में हमें बताइए किस तरह के वीडियो आप देखना चाहेंगे। सब्सक्राइब कीजिए अगर अभी तक नहीं किया हुआ हो तो बेल आइकन दबा दीजिएगा, क्योंकि हम लोग लाइव जाते हैं, आपके क्वेश्चन आंसर वहाँ पे हम लोग देंगे, पर आपको पता ही नहीं चलेगा अगर आपने बेल आइकन नहीं दबाया तो। और thanks always for loving, supporting and encouraging us. Thank you so much and see you in the next video.